Hello everyone, very good afternoon to all of you. मैं Dr.Bijesh Ranjan आप लोग का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल KBC WIN पे। दोस्तों 27 अप्रैल है, एक नया वीडियो लेके आया हूं आप लोग के सामने। इस वीडियो में भी हम लोग हमेशा की तरह 10 इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन और उसके आंसर्स को डिस्कस करेंगे, जो हमें Kon Honar crorepati, KBC और टीबीपी में काम आने वाले सारे क्वेश्चन सेलेक्टेड और इम्पोर्टेंट है, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को भी क्लिक कर लेना। इससे क्या होगा, आपको मेरे द्वारा अपलोड किया हुआ सारा वीडियो टाइम टू टाइम मिल जाया करेगा। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक दो अपडेट दे दूं। पहला अपडेट Kon Honar crorepati के बारे में बता दूं। बहुत लोग पूछते हैं कि कॉलिंग कब शुरू होगी। दोस्तों इसका कोई अपडेट नहीं है, कॉलिंग कब शुरू होगी। जैसे कि मैंने आपको बताया हुआ है कि एपिसोड वाइज शूटिंग होगी, एक बार में 10 लोगों को बुलाया जाएगा प्लस 2 स्टैंड बाई लोगों को। तो बहुत कम लोगों को एक बार में कॉल की जाती है, इसलिए पता नहीं चल पाता किसी को कॉल आया है कि नहीं। लेकिन आपने अच्छा सा पर्सनल इंटरव्यू दिया है तो आप अलर्ट मोड पे रहिए। आप अभी तक सोनी मराठी पे प्रोमो भी नहीं आया। जैसे ही शूटिंग शुरू होगी, एफएफ की कॉलिंग शुरू होगी, उसके कुछ ही दिन में, एक दो दिन में ही प्रोमो आना शुरू हो जाएगा सोनी मराठी पे। तो अभी तक सोनी मराठी पे KHC का कोई प्रोमो नहीं आया है। आप अलर्ट मोड पे रहिए, जब भी शूटिंग होगी। देखिए कॉल में ना 3-4 महीने लगेंगे, हर एक को कॉल पहले ही एपिसोड के लिए नहीं आ जाएगा। वो 15-16 हफ्ते चलते हैं तो हर एक एपिसोड के लिए बारह-बारह लोगों को बुलाया जाएगा। तो आप कभी भी कॉल आएगा, आप केवल तैयारी करते रहिए, खाली नहीं बैठिए, तैयारी करते रहिए। यदि आएगा तो बहुत अच्छा, आपकी तैयारी अच्छी तरीके से रहेगी। नहीं आया तो क्या लूज करने के लिए कुछ भी नहीं है, फिर से ट्राई करेंगे। तो आप तैयारी करते रहिए, अपना मतलब बेस्ट देने की कोशिश कीजिए। आप अभी से तैयार रहिए कि हमको आज बुलाया जाएगा, हम जाके झंडा गाड़ के आएंगे। दूसरा अपडेट KBC के बारे में, कल मुझे एक व्यूअर्स का फ़ोन आया था, जिससे मुझे पता चला कि कल कॉलिंग शुरू हो गई। किस चीज़ की? लेवल 3 की, यानी ग्राउंड ऑडिशन की कॉलिंग शुरू हो गई है। उसमें भी बिल्कुल सब कुछ आईवीआर कॉलिंग है, रिप्रेजेंटेटिव कॉल नहीं है, आईवीआर कॉलिंग है। उसमें भी क्या आपको नाम, एज, सेक्स और एडुकेट, मतलब जो उनका फॉर्मेट है उसी आधार पे पूछ रहे हैं, कंफर्म कर रहे हैं, अपने डेटा से मिलान कर रहे हैं, फिर आपको अपने आपको बता रहे हैं कि आपका ग्राउंड ऑडिशन इतने तारीख को इतने बजे यहाँ पे होगा। आपको वहाँ कंफर्म कर रहे हैं आपसे कि आप आएंगे या नहीं, और उनको एड्रेस बताया जा रहा है कि कहाँ पे कॉलिंग होगी, मतलब कहाँ पे आपका ऑडिशन होगा। तो दोस्तों आपको जैसे पता है कि ग्राउंड ऑडिशन की कॉलिंग हो गई। ग्राउंड ऑडिशन में हर एक सेंटर पे हर एक रोज़ करीब साढ़े चार सौ पाँच सौ लोग को बुलाया जाएगा, जो पहले जीके टेस्ट देंगे। जीके टेस्ट देने के बाद उसमें से लगभग ढाई सौ लोगों को वो सेलेक्ट करेंगे, जो पर्सनल इंटरव्यू सेम डे देंगे। लेकिन उससे पहले, पर्सनल इंटरव्यू से पहले एक 10-15 पेज का एक बुकलेट मिलेगा, जिसमें आपको अपनी सारी इन्फॉर्मेशन दी देनी होती है, जो हमें पीडीएफ के रूप में KHC में मिला था। तो आप वैसे ही पीडीएफ के उसी के अनुसार आप अपनी तैयारी करके जाएं, क्योंकि अंदर में जब आप रजिस्ट्रेशन के लिए आप वेन्यू पे एक तो टाइम से पहले पहुंचना है। वेन्यू में जब आप पहुंचेंगे तो आपको आपके हाथ में कुछ भी नहीं रहेगा, कोई मोबाइल वगैरह नहीं रहेगा। इसलिए आप पहले से इस दिमाग में खाका तैयार कर लीजिए कि क्या आपको जाके वहाँ पे लिखना है उस बुकलेट में। दूसरा क्या है उसमें आपको क्या टाइम पे पहुंचना है, डॉक्यूमेंट वही रेजिडेंस प्रूफ, आइडेंटिटी प्रूफ, तीन फोटोग्राफ्स और जितने डॉक्यूमेंट आप ले जाएंगे उसके ओरिजिनल दो अटेस्टेड फोटोकॉपी। अच्छा, एक मेन सोचना कि अभी फ़ोन अ फ्रेंड के लिए कोई डॉक्यूमेंट और फोटो और डिटेल्स नहीं मांग रहे हैं ग्राउंड ऑडिशन में। अभी हो सकता है वो अगले लेवल पे मांगे, अभी कुछ नहीं मांगा जा रहा है, तो उसके लिए आप निश्चिंत रहिए। तो ये थे दो अपडेट जो मैंने आपको बता दिए। अभी तक आज का आईवीआर कॉल, जो लेवल टू वाले आईवीआर कॉल है, उसका कोई कॉलिंग डिटेल अभी तक पता नहीं चला है। जैसे ही पता चलेगा वो वीडियो डाल दूंगा कि आज कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तब तक आप current affairs के दस क्वेश्चन देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as the vice chairman of NITI Aayog. NITI Aayog के उपाध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों आप लोगों को पता है कि राजीव कुमार उपाध्यक्ष थे, उन्होंने रिजाइन किया है। तो अब डॉक्टर सुमन बेरी, सुमन के बेरी को अपॉइंट किया गया है। इकोनॉमी इकोनॉमिस्ट हैं ये। आप लोगों को पता ही है प्रेसिडेंट कौन होता है नीति आयोग का, वो प्राइम मिनिस्टर होते हैं। तो डॉक्टर सुमन के बेरी, प्रसिद्ध अर्थशास्त्री सुमन बेरी को 1 मई 2022 से नीति आयोग का उपाध्यक्ष नियुक्त किया गया है, यानी 1 मई को अपना ऑफिस ज्वाइन करेंगे। अगला क्वेश्चन है, which of the following countries president has recently received John F Kennedy profile in courage award 2022। निम्नलिखित में से किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में John F Kennedy profile in courage award 2022 प्राप्त किया? तो ये जो पिक्चर आप देख रहे हैं काफ़ी चर्चा में है आजकल, सबको पता होगा ये कौन है। जी हाँ, ये यूक्रेन के प्रेसिडेंट वोलोदिमीर जेलेंस्की हैं, इनको ये अवार्ड दिया गया है, John F Kennedy profile in courage award 2022। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the coffee table book title the magic of Mangala Jodi released by chief minister of Odisha Naveen Patnaik. Odisha के मुख्य मुख्यमंत्री नवीन पटनायक द्वारा जारी द मैजिक ऑफ मंगला जोड़ी नामक कॉफी टेबल बुक के लेखक कौन है? तो यहाँ बुक का नाम दिया हुआ है, किसके द्वारा जारी किया गया वो भी दिया हुआ है, आपको यहाँ बताया है कि बताना है कि ऑथर कौन है। तो दोस्तों ये पिक्चर अब मास्क लगा हुआ है, नहीं पहचान पाएंगे, वैसे भी हो सकता है नहीं पहचानते हो। ये है अविनाश खेमका। इसके अलावा साथ में एक और बुक को जारी किया गया है, उसका भी नाम जान लीजिए, उसका नाम है पूर्वी भारत का सिख इतिहास, Sikh history of eastern India, और उसके ऑथर है अविनाश महापात्रा। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने अविनाश खेमका की दो किताबें, एक कॉफी टेबल बुक।
table book the magic of Mangalajodi का विमोचन किया तथा अविनाश महापात्रा द्वारा पूर्वी भारत का सिख इतिहास शीर्षक से पूर्वी भारत के सिख इतिहास का संकलन है उसको जारी किया। तो पहले का अविनाश खेमका है, थोड़ा सा हिंदी में ट्रांसलेशन गलत है, और दूसरा जो बुक है Sikh history of eastern India वो अविनाश मोहपात्रा के द्वारा है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। World intellectual property day is celebrated on the dash to learn about the role that intellectual property rights. तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट आप जानते हैं, जैसे काम मेरा है, कोई उसको चोरी कर ले रहा है, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए अब हर एक साल कब मनाया जाता है? 26 अप्रैल को। 26 यानी कल मनाया गया था। World Intellectual Property Day is celebrated on the twenty six of April to learn about the role that intellectual property यानी IP rights play in encouraging innovation and creativity, यानी मेरी क्रिएटिविटी कोई चोरी ना करे, मेरा इनोवेशन कोई चोरी ना करे, तो उसको प्रोटेक्ट करने के लिए इस डे को मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, name the F one racer driver who has won Formula One Emilia Romagna Grand Prix 2022 in Italy. उस एफ वन रेस ड्राइवर का नाम बताइए जिसने इटली में Formula One Emilia Romagna Grand Prix 2022 जीता है। तो इटली में हुआ था और एमिलिया रोमाग्ना नाम है इसका। तो ये मैक्स वेस्टेपेन, मैक्सिमम तो यही जीतते हैं, मैक्स वेस्टेपेन ये रेड बुल के फार्मूला वन रेसर हैं, नीदरलैंड से बिलोंग करते हैं, इन्होंने जीता है एमिलिया रोमाग्ना ग्रैंड। देखिए ग्रैंड प्रिक्स वाले क्वेश्चन ना इंपॉर्टेंट होते हैं, हर एक कंपटीशन में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, who among the following has won the won his third title in the Serbia Open in 2022। निम्नलिखित में से किसने 2022 में सर्बिया ओपन में अपना तीसरा खिताब जीता है? दो पिक्चर देख रहे हैं, एक तो नोवाक जो, जोकोविच है जो लेफ्ट साइड में आपको ये दिख रहे हैं ये, और ये हैं एंड्रिया रुबलेव, रशिया के हैं, इन्होंने अपना तीसरा खिताब जीता है सर्बिया ओपन का। तो इस बार उन्होंने नोवाक जोकोविच को हरा के ये खिताब जीता है अभी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आंद्रे रुबलेव रूसी मतलब रशियन ने सर्बिया ओपन में अपना तीसरा खिताब जीतने के लिए दुनिया के नंबर वन नोवाक जोकोविच को हरा दिया है। नोवाक जोकोविच कहाँ के? सर्बिया के हैं, इसलिए हकुनी का बनता था। अगला क्वेश्चन है, which of the following country has been designated as the guest of honour country at the Paris book festival 2022। निम्नलिखित में से किस देश को पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री के रूप में नामित किया है? तो एक और कोई नहीं, हम लोग को नामित किया गया है, यानी इंडिया। ये कब से कब होना है? हो चुका है, 21 अप्रैल से 24 अप्रैल के बीच हुआ है, तो इसका आंसर इंडिया होगा। 21 अप्रैल से 24 अप्रैल 2022 तक होने वाले पेरिस बुक फेस्टिवल 2022 में भारत को गेस्ट ऑफ ऑनर कंट्री के रूप में नामित किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, International Chernobyl Disaster Remembrance Day is observed every year on dash to raise awareness of the consequences of the 1986 Chernobyl disaster. 1986 के चेरनोबिल आपदा के परिणामों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल डैश को अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मरण दिवस मनाया जाता है। तो आप मेरे ख्याल से आप लोग को सबको पता होगा चेरनोबिल डिजास्टर क्या था। एक्चुअली ये जगह पुराने पहले जो यूएसएसआर था उसके अंदर था, लेकिन अब ये यूक्रेन में आ गया था। यहाँ पे यूएसएसआर का बहुत बड़ा न्यूक्लियर प्रोजेक्ट चलता था और यहाँ से रिसाव शुरू हो गया था। ये 1986 की बात है। पूरा शहर खाली करना पड़ गया था, काफ़ी नुकसान हुआ था लोगों का, जान माल का, और पूरा का पूरा शहर पहले तो इन्होंने छिपाने की कोशिश की, लेकिन बाद में जब मामला हाथ से निकला तो फिर पूरा शहर खाली कराया गया। तो ये बहुत बड़ा डिजास्टर हुआ था 1986 में। तो अप्रैल छब्बीस, छब्बीस अप्रैल को 1986 की चेरनोबिल आपदा के परिणामों और सामान्य रूप से परमाणु ऊर्जा के जोखिमों के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए हर साल 26 अप्रैल को अंतर्राष्ट्रीय चेरनोबिल आपदा स्मरण दिवस मनाया जाता है। बहुत ही खतरनाक चीज़ होता है। एक्चुअली लोग अपने नशे में, अपने शक्ति के नशे में यूज़ तो कर लेते हैं। जैसे अमेरिका ने जापान पे गिराया था नागासाकी और हिरोशिमा पे 9 और 12 अगस्त को। चलिए आपको पता होगा तो जो बम गिराया था वो दोनों बम का नाम क्या था? फैट बॉय करके एक था, एक और कोई था। इस तरह से यदि याद होगा तो आप कमेंट्स बॉक्स में डालिएगा। 9 अगस्त को जो गिराया गया था उस बम का क्या नाम दिया गया था और 12 अगस्त को जो गिराया गया था उस बम को क्या नाम दिया गया था। एक तो फैट बॉय था, इस तरह से मुझे याद आ रहा है, दूसरा भी याद आ जाएगा थोड़ी देर में। अच्छा, तो मैं ये बता रहा था कि काफ़ी नशे में लोग गिरा तो देते हैं, लेकिन उसके कंसिक्वेंसेस बहुत ही ख़राब होते हैं। पूरा का शहर का शहर ख़त्म हो गया था, कितने लोग ख़त्म हो गए, तो बहुत ही गलत चीज़ है। अगला क्वेश्चन है, Mwai Kibaki passed away recently, he was the former president of which of the following country. Mwai Kibaki का हाल ही में निधन हो गया, वो निम्नलिखित में से किस देश के पूर्व राष्ट्रपति थे? तो ये आप पिक्चर देख रहे होंगे, ये केन्या के प्रेसिडेंट थे और 2002 से 2013 तक ऑफिस को संभाला था इन्होंने। इनकी हाल ही में निधन हो गया है। लास्ट क्वेश्चन है, Padmashri Binapani Mohanty passed away recently. एक और क्वेश्चन, दुखद क्वेश्चन है, आप समझिए न्यूज है कि अभी बीना पानी मोहंती, पद्मश्री बीना पानी मोहंती का निधन हो गया। वो क्या थी भाई, प्रोफेशन क्या थी ये बताना है। जर्नलिस्ट, राइटर, लिरिसिस्ट, पॉलिटिशियन। तो एक राइटर थी और ओडिशा के प्रख्यात लेखक पद्मश्री पुरस्कार विजेता 2020 बीना पानी मोहंती का निधन हो गया। यानी कब मिला था पद्मश्री पुरस्कार, ये सब क्वेश्चन बन सकता है। 2020 में मिला था, चूंकि इनका निधन हुआ है इसलिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। उनका जन्म बरहामपुर में हुआ था। उन्होंने 1960 में अर्थव्यवस्था में, मतलब अर्थशास्त्र में, गलत लिखा हुआ है, प्रोफेसर के रूप में अपना शिक्षण करियर भी शुरू किया था। दोस्तों ये लास्ट क्वेश्चन था। यदि वीडियो पसंद आया हो, आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो ज़रूर से लाइक कर देना। अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया हो तो देख क्या रहो, सब्सक्राइब करके ही जाना। Thank you very much. मिलते हैं एक नए वीडियो में।